कक्छा दस्मी के छात्रों के लिए लेकर आये हैं तर्मार्सिक परिक्षा 2024 का कक्छा दस्मी का विसाय सामाजिक विग्यान का पेपर जो कि आपका 24 सितंबर को होना है उसका रियल पेपर है दोस्तों 100% यही पेपर आपको देखने को मिलेगा इसमें आपको 75 अंकों का यह प्रशन पिरत रहेगा और 3 गंटे का इसमें समय रहेगा और मैं आपको बता दूं 100% आपको यही पेपर देखने को मिलेगा सभी प्रशन करना अनिव बार ये रहेगा एक से पात तक एक अंक, छे से सत्रह तक दो अंक, अठारा से एकीस तक तक तीन अंक और एकीस से तेहिस तक आपको चार-चार अंक मिलेंगे, चलते हैं सीधा प्रशनक्रमांग एक की तरफ, बे उत्पादक जिन पर जीव निर्वर रहते हैं, दृतिय हीरा कूंड पारीयुग्णा किस नदी पर बनाई गही तो गंगा नदी महानदी यमनदी नर्वदा नदी तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, दोस्तों हीरा कूंड परी उजगणा किस नात्त उसत आय को अंड किस नाम से जाना जाता है माना विकास यूएस डॉलर सीमांत आय या प्रतिव्यक्ति आय तो जो उसत आय है उसको जो जाना जाता है वो जाना जाता है प्रतिव्यक्ति आय की नाम से नेक्स्ट परता हम अंताराष्टि किस बर आयुजित हुगा Schon 1992 je जयां ती है आप आप चलते हैं नेक्स्ट बालकन छेत्र में नवासियों को क्या कहा जाता था ओफशन एडच ऑफशन बा स्लाव ऑफशन सा टाम टोल्स या ओफशन दा इनमें से कोई नहीं तो बालकन छेत्र के नवासियों को स्लाव कहा जाता था नेक्स्ट लोगतंत्र का मूल मंत्र क्या है ओफशन ए राज्टंत राइट आंसर है सासन चलाना यह थे आपकी दूस्तों सही विकल्प जो कि आपके एक एक नम्मर के थे तो रट लीजे हैंड़ परसंट यही पेपर आपको 24 सितंबर को देखने को जो सही रिक्तिस्तानों की पूर्ति की यह सत्ता की साज़ेदारी की आत्मा है तो जो सत्ता की साज़ेदारी की आत्मा है वो है लोगतंत्र इसका राइट आंसर हो जाएगा लोगतंत्र दूसरा इसका छोटा नाक पूर छेत्र में जन जाती निवास करती हैं तो इसका जो प्राइट आंसर है वह इच्छ है तीसरा इसका सो दिनों की रोजगार योजना को कहा जाता है तो इसका सो जो सो दिनों की रोजगार योजना को कहते हैं हम मन रहेगा नेक्स्ट इसका खालिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांतरिक देश है जी है दोस्तों खालिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांतरिक देश है भारत हमारा भारत नेक्स्ट बिस्वी की सरवादिक बरसा खालिस्तान में होती है जी है दोस्तों बिस्वी की सरवादिक जो बरसा है वो होती है मौसी मौसी ए राम में अब चलते है नेक्स्ट मानव विकास की रिपोर्ट खालिस्तान संस्ता जारी करती है जी है दोस्तों जो मानव विकास की रिपोर्ट है वो यू एन डी पी जारी करता है तो यह संस्ता जारी करता है अब चलते हैं अगली प्रश्ण की तरफ तो मैं आपको बता दूँ कच्छा दस्मी का बिसाय का पेपर है आपका रियल पेपर 100% अब चलते हैं सही जोड़ी यह आपका पहले का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बिहार और जो दूसरे का राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका एक आत्मक्सासन व्वस्ता रोल एट एक्ट तो जो दूसरे का राइट आंसर यह चोथे का हो जाएगा गाह और यह नेक्ष्ट इसका हो जाएगा पहले का खा और चोथे का हो जाएगा गाह और यह पांच में का हो जाएगा आपका गाह 1833 और आपका छटे का हो जाएगा का उत्राखंड और आपका जो ये स्री लंका है ये हो जाएगा आपका दूसरे का और ये तीसरे का हो जाएगा बेल्जियम तो ये थी आपकी सही जोड़ी ये प्रती एक सही जोड़ी पर एक एक आपका आवंटित है एक एक आपको मिलेगा आप चलते है प्रश्न गर्माग चार की तरफ एक सब्द बाक में उत्तर दीजिए पूर्ण सुतंत्रता का प्रस्ताव कब पारित हुआ था तो जो पूर्ण सुतंत्रता का प्रस्ताव है वो 19 दिसंबर 1929 को हुआ था नेक्ष्ट लोक्तांत्रक सरकार किसके प्रति उत्तरताई होती है तो इसका राइट आंसर है जनता के प्रति नेक्ष्ट इसका किर्सी छेतर में कौनसी बेरोजगारी पाई जाती है जी हां दोस्तों करसी छेत्र में प्रचहन्व बेरोजगारी पाई जाती है टहरी में किसानों द्वारा कौन सा आंदूलन चलाया गया था जी हां दोस्तु के टहरी में एक आंदूलन चलाया गया था उसका नाम है बीज बचाओ आंदूलन तो इसका राइट अंसर है ये अब चलते हैं नेक्स्ट आदूनिक भारत का मंदिर बांदो को किस ने कहा था आदूनिक भारत का मंदिर बांदो को किस ने कहा था तो इसका राइट आंसर है पंडिज जवाहरलाल नहरू जी ने कहा था जी हैं दोस्तों आदुनिक भारत का मंदिर बांदो को किस ने कहा था पंडिज जवाहरलाल नहरू ने नेक्स्ट रोल एक्ट एक्ट कब पारित हुआ तो यह हुआ था आपका 18 मार्च 1919 को अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्ण गरमांग 5 सत्त सत्त का चेन करके लिके भारती बनने जीवा दिनियों 1972 में लागू किया गया यह सत्त है भारत में मुक्र नर्वाचन आयो का कारेकाल भूपाल में है यह आपका असत्त है नेपेलियन का पतन 1813 में हुआ सत्त चोथा आपका यह भी सत्त पांच माहें आपका स्री लंका ग्राह युद्दी की समापती 2009 में हुई यह भी सत्त और छटा है आपका माना विकासु चांक को एजडी आई कहती है यह भी आपका सत्त अब चलते हैं नेक्स्ट यह आपका प्रश्नक्रमा अच्छे मर्दा सरक्चन के कोई दू उपाए अत्वा जलून मर्दा कोई दू विसे इस्ता है साथ मर्दा निवनी करन क्या आसा है अत्वा राष्टी संसादन के से कहते हैं आटमा विचारदारा का आसा समझाई यह उदारवाद का आर्थ नौमा बहिसकार सब्द का आर्थ जालियावाल बाग हत्यकान कब हुआ था दस प्रतमबस वियुद्ध के अंदरिये सक्तियां कौन सी थी उन्नीस वी सदी यूरीप में कौन सी समस्या थी यह आपके क्वेश्चन यह आपका प्रश्ण करमा ग्यारा स्री लंका में सत्या की साज़ेधारी का क्या आधार है अध्वा गटमंदन सरकार से क्या तात्वर यह बारा मन्रेगा को स्वादिन रोजगार यूजना क्यों कहते हैं अध्वा सखल का रेलू उत्पात किसे कहते हैं तेरवा जीवन प्रत्यासा क्या है अध्वा यह आपका ग्यार्मा इसको भी आप कर लीजी हंड़ेट पर्संट दोस्तों रियल पेपर है चोबीस सितंब को आपको यही पेपर देखने को मिलेगा जीवन प्रत्यासा क्या है तेरवा मुद्रा के प्रियोग बस्तुमों के बिनिमा है मैं सहूलियत कैसे होती है चाहुदा मुद्रा में आदुनेक रूप से कौन से रन ओप चार एक सुरोथ कौन कौन से हैं पंद्रवा नाटो का मुखाला कहां पर है 17 लोकतंत्र की परिवासा कीजिए 18 प्रात्मेक छेत्र में क्या क्या आता है 19 रिण में बिकास में रिण की भूमी क्या समझाईए 20 परिस्तितिक तंत्र बन परिस्तितिक तंत उपयोगता बताईए 21 आर्थिक महान दी नेक्स्ट यह आपका 22 सवीनाय अवग्या अंदोलन की चरण व्याक्या कीजिए भारत चुड़ो अंदोलन व्याक्या प्रिश्ण करमांग 23 संगीय सासन तो यह था दूस्तों आपका कक्छा दसमी का विससामाजिक विक्यान का पेपर चुकिए आपका 24 से दंबर को होना है तो वीडियो करें तक देखने के लिए धन्वार लाइक कमेंट से जरू करें